अब हमें इस डेटा को थोड़ा सा और विजुलाइज करना है सबसे पहले मैं क्या करता हूँ छटे नंबर की जो रो है इसमें कुछ नहीं है तो इसको इसको डिलीट कर देता हूँ और यह जनवरी फरवरी वाले को थोड़ा सा बढ़ा कर देता हूँ थोड़ा सा अच्छा दीखे और इसको कर देते हैं पूरे को सेंटर्ड चीहां तो यह काफी अच्छा लग रहा है अभी इस मोमेंट पे अब मुझे क्या करना है जैसे क्वार्टर वाइज मैं क्या कर सकता ज़मस के बाद में उपर जाओंगा इंसर्ट पर और यहां आप देश कती हो यहां बहुत सारे चैर्टs हैं तो सबसे पहले में cluster column वाला select कर लेता हूं और जैसी मैंने किया यार यह दिख सकते हूं चार्ट आगे मेरे पास बहुत ही सुन्दर चार्ट है इसको मैं यहां पर ड्रैग और ड्रॉप करके इस जगे पर चुपका देता हूं ताकि मुझे पता चले कि कौन सा चार्ट है थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर देता हूं तो यह चार्ट आगे मेरे पास थोड़ा सा चार्ट आगे और अच्छा लग रहा है बिल्कूर पर्फेक्ट लग रहा है अब मॉमबाइ कॉलकता हार्याना बैंगलोर और इस ने है ूप क्लिक करो गए तो देख सकते हूं वेल्यू भी आरिया उन सबकी और यहां पर टाइ करना हूं Q1 और तक वसा तरीकासा के आप चार्ट लिखा सकते हो अवा तो आप फिर पट्राइस प्रीं करना वाला हूं नेससरी साह नेक्श वीडियो में कुछ और देखेंगे तैंकिय।